अभी हम पटना में हैं और पटना में आत्म निर्भर चाय वाली के पास हैं और जो इस्टॉल है पटना में है और आत्म निर्भर चाय वाली है एक लर्की चलाती है ऐसे बिहार में लर्कियों को कहा जाता है कि घुंगट में रहना है घर से बाहर नहीं निकलना है ऐसे में लर निरबर चाय वाली के पास आय हुए है तो आप इनसे बात करके दिखाएंगे कि लड़किया जी होती है वो पहले बाप पे निरबर होती है और बाद में पती पे निरबर हो जाती है लेकिन ऐसा यहां नहीं है यहां आप निरबर चाय वाली अपना खुद का इंस्टॉल समझ कि खोली इंस्पाइडेशन मिली तो मुझे भी हिम्मत आई अच्छा ऐसे बिहार में लर्कियों को मतलब पहले अपने पापा पे और बाद में पती पे निरबर हो जाती है लेकिन आप चाय का इस्टॉल खोल दी मतलब कहीं न कहीं है मोटिवेशनल चीज है हम लोके लिए जो बिहार के लोगों मैंने इतना सोच के नहीं खोला था सब्सक्राइब इतना हो गया तो बहुत अच्छी वाक्त भोली तो कहीं से न कहीं से मतलब जो प्रियांका गुपता है उनसे मतलब इंस्पारों जी इंस्पारेशन उनी से लिए और फूल एंबी एसर से तो पत्ना में आके लोग पढ़ाई करते हैं लड़किया जी होती है पढ़ाई करते हैं आप चाय का इस्ट्राल खोल दी पापा ममी या जो गार्जे ने वह आपको बोले नहीं पापा ममी शुरू में बोले थे अब सब ठीक है दिन का कितना कमा लेती एक दिन का सर कुलर तीन सो से चा इसे बहुत अच्छी है अगर आगे चलके अगर य में रहता करना चाहिए सकंद्ट है उससे पहले मेरा चाड़ी चलता है पहले पढ़ा डिये अब नहीं पढ़ादें क्छोड दी है चलिए अभी हम आत्मे निर्भर चाय वाली के पास थे पट्ना में आप लाइब एक्स्पूस देख रहे थे बहुत बदेनवाद